Hello guys, welcome to our channel. और आज हम सीखने वाले हैं some important questions of science. तो आइए देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, शरीर में ऊतकों का नियोजन होता है प्रोटीन से। विटामिन डी के सर्जन में पाया जाता है कैल्सीफेरोल, यानी कि जो कैल्सीफेरोल है वो विटामिन डी का सिंथेसाइज करता है। लड़ो या उड़ो हार्मोन कहलाता है एड्रेनालिन हार्मोन। एड्रेनालिन जो हार्मोन है उसे लड़ो या उड़ो हार्मोन कहते हैं। कच्चे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने हेतु प्रयुक्त गैस है एसिटिलीन। फुट और माउथ रोग पाया जाता है मवेशी व सुअरों में। भोजन विषाक्तता का कारण होता है सैल्मोनेला बैसिलाई। ये एक टाइप का बैक्टीरिया है जो कि भोजन को जहरीला बना देता है, विषाक्त बना देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद। डाउन सिंड्रोम एक अनुवांशिक विकार है जो होता है, यानी जो डाउन सिंड्रोम डिसीज है वो किसकी वजह से होती है? तो गुणसूत्रों की संख्या में अगर परिवर्तन हो जाता है तो डाउन सिंड्रोम नाम की डिसीज होती है। गोलकृमि जिसे निमेटोड कहते हैं से होने वाला रोग है फाइलेरिया। जो फाइलेरिया रोग है वो गोलकृमि या निमेटोड की वजह से होता है। ब्राइट्स रोग प्रभावित करता है, जो ब्राइट रोग है वो गुर्दों को यानी कि किडनी को प्रभावित करता है। पेयजल को शुद्ध करने वाले दो रासायनिक पदार्थ है पोटेशियम परमैंगनेट और ब्लीचिंग पाउडर। ये दोनों ही क्या करते हैं? पेयजल को शुद्ध करते हैं। हवा से हल्की गैस का नाम है, हवा से हल्की गैस है हाइड्रोजन। हवा से भारी गैस का नाम है कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 gas. Next question देखते हैं इसके बाद। थर्मोस्टेट का प्रयोग क्या है? जो थर्मोस्टेट है उसका प्रयोग क्या है? तो किस में यूज़ करते हैं थर्मोस्टेट का हम? तापमान को स्थिर रखने में, यानी टेम्परेचर को स्टेबल रखने में थर्मोस्टेट का उपयोग किया जाता है। द्रव स्वर्ण के रूप में जाना जाता है, यानी कि लिक्विड गोल्ड के रूप में किसे जाना जाता है? तो पेट्रोल को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सफ़ेद स्वर्ण कहा जाता है प्लेटिनम को। मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? तो 2 प्रकोष्ठ। गोताखोर किन गैसों के मिश्रण को सांस लेने हेतु अपने साथ ले जाते हैं? तो ऑक्सीजन और हीलियम गैस के मिक्सचर को गोताखोर अपने साथ ले जाते हैं।
मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? तो 1971 में। पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख घटक है। जो पोर्टलैंड टाइप की सीमेंट होती है उसके प्रमुख घटक कौन कौन से हैं? एक तो होता है चूना, दूसरा सिलिका और तीसरा एल्यूमिनियम। मतलब इन तीनों का जो मिक्सचर है उसको मिक्स करके हम पोर्टलैंड सीमेंट बनाते हैं। कार्य का मात्रक होता है जूल। जो जूल है वो कार्य का मात्रक है। एक अश्व शक्ति बराबर होता है 746 वाट के। एक माइक्रोन बराबर होता है 0.001 मिलीमीटर के। एक पिकोग्राम बराबर होता है 10⁻¹² ग्राम के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद। भारत में मीट्रिक प्रणाली कब से प्रारंभ की गई? तो 1 अप्रैल 1957 से मीट्रिक प्रणाली प्रारंभ की गई थी भारत में। गैसों का दाब मापा जाता है मैनोमीटर से। टेकियोमीटर नामक यंत्र से मापा जाता है वायुयान और मोटर की गति को। ट्रैकियोमीटर से वायुयान और मोटर की गति को मापा जाता है। पौधों की वृद्धि मापने का यंत्र है क्रेस्कोग्राफ। जो क्रेस्कोग्राफ है उसकी हेल्प से हम पौधों में जो वृद्धि होती है उसको माप सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्रेस्कोग्राफ का आविष्कार किया था जगदीश चंद्र बोस ने। रडार का पूर्ण रूप होता है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग, इसको हम बोलते हैं रडार। पदार्थों की अम्लीयता व क्षारीयता का आकलन किया जाता है, किससे किया जाता है? पीएच मीटर से या पीएच पैमाने से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। समुद्र में समान लवणता की रेखा को प्रदर्शित करता है आइसोहेलाइन। जो आइसोहेलाइन है वो क्या करता है? समुद्र में समान लवणता की रेखा को प्रदर्शित करता है। वाटर जेट तकनीक का प्रयोग किया जाता है अग्निशमन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। होरोलॉजी के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है समय मापन का। अगर समय का मापन करना है तो किसका स्टडी करना पड़ेगा? होरोलॉजी का। घर्षण एवं स्नेहक का अध्ययन है ट्राइबोलॉजी। जो ट्राइबोलॉजी है उसमें हम घर्षण और स्नेहक का अध्ययन करते हैं। गति के नियमों का प्रतिपादन किया था न्यूटन ने। जो गति के नियम थे वो किसने दिए थे? न्यूटन ने दिए थे। पार्सेक इकाई है दूरी की। जो पार्सेक है वो किसकी इकाई है? दूरी की। एक जूल बराबर होता है 10⁷ अर्ग के। नेक्स्ट देखते हैं।
एक बैरल बराबर होता है 10 डेसिबल के। सापेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है हाइग्रोमीटर से। न्यूटन के प्रथम नियम को कहा जाता है जड़त्व का नियम, यानी न्यूटन का जो प्रथम नियम है उसे हम जड़त्व का नियम भी कहते हैं। पृथ्वी के केंद्र पर स्मॉल जी का मान होता है 0। जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार परिवर्तनशील होता है। नेक्स्ट है, हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार की गेंद को समान ऊंचाई से गिराने पर लकड़ी की गेंद बाद में गिरेगी और लोहे की पहले गिरेगी। अगर निर्वात की बात की जाए तो निर्वात में लोहे और लकड़ी की समान भार की गेंदें जो समान ऊंचाई से गिराई जाती है तो क्या होगा, दोनों ही एक साथ पृथ्वी पर पहुंचेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारहीनता होती है गुरुत्वाकर्षण की भारहीनता होती है गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति, यानी जब भार बिल्कुल नहीं होता तब क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण बिल्कुल भी नहीं लगता, यानी कि जो गुरुत्वाकर्षण है वो शून्य होता है, तभी भार भी शून्य होगा। वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का कारण है पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव की वजह से वर्षा की जो बूंद है वो गोल आकृति की हो जाती है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को शेयर और लाइक करना नहीं भूलिएगा। Thank you so much for watching my channel. Thank you.